Good morning all of you. Myself डॉ. हर्षिता राठौर, असिस्टेंट प्रोफेसर साइकोलॉजी। हमने अब तक बात की सकारात्मक संज्ञानात्मक अवस्थाओं की। सकारात्मक संज्ञानात्मक अवस्थाओं में ही एक जो महत्वपूर्ण अवस्था है वो है आत्मक्षमता या सेल्फ एफिकेसी की, जिसे हम कई बार आत्म प्रभावकारिता भी कहते हैं। क्या होता है आत्मक्षमता या आत्म प्रभावकारिता? जब हमारा हमारी अपनी क्षमताओं पर विश्वास, हम एक शॉर्ट में बोल सकते हैं कि हमारा हमारी क्षमताओं पर, हमारी एबिलिटीज़ पर, हमारे स्किल्ड योग्यताओं पर हमारा खुद का विश्वास आत्मक्षमता या सेल्फ एफिकेसी कहलाता है। बंडूरा ने जो इसकी परिभाषा दी है उसे अगर हम देखें तो उसके अनुसार अपनी स्वयं की क्रियाओं द्वारा इच्छित प्रभाव को उत्पन्न करने की योग्यता में विश्वास के रूप में आत्मक्षमता को उन्होंने परिभाषित किया है। इससे हम ये बता सकते हैं कि व्यक्ति का अपनी स्वयं की योग्यताओं में विश्वास, जिससे वो ये माने कि किसी विभिन्न परिस्थितियों में, पर्टिकुलर परिस्थिति में वो अपनी इन क्षमताओं को उपयोग करके अपने स्वयं के इच्छित प्रभावों अर्थात डिज़ायर्ड आउटकम्स को प्राप्त कर सकता है, ये विश्वास ही आत्मक्षमता कहलाता है। इसी को जेम्स मैडेक्स ने भी अपने परिभाषित किया है अपने शब्दों में। उनके अनुसार आत्मक्षमता को जिसमें हम विश्वास करते हैं उसे कुछ विशिष्ट परिस्थितियों के मध्य अपनी निपुणता से कर सकते हैं। इसको इंग्लिश की डेफिनेशन अगर मैं बताऊं तो self efficacy as what I believe I can do with my skills under certain conditions, अर्थात कुछ विशिष्ट परिस्थितियों में मैं अपनी स्किल्ड के साथ, अपनी निपुणताओं के साथ उस परिस्थिति का सामना कर सकती हूँ या उस परिस्थिति में कोई पर्टिकुलर कार्य कर सकती हूँ, ये बिलीव या ये विश्वास ही सेल्फ एफिकेसी कहलाता है। और इसको बहुत ही अधिक महत्व दिया गया है। यहाँ तक कि कई जो रिसर्च हुई हैं उनमें ये माना गया है कि व्यक्ति की स्किल्स इतना इम्पोर्टेंट काम नहीं करती जितना व्यक्ति की सेल्फ एफिकेसी काम करती है। अर्थात किसी भी कार्य को सफलतापूर्वक पूर्ण करने के लिए व्यक्ति की जो स्किल्स हैं, चाहे वे थोड़ी कम चल जाएंगी, लेकिन यदि उसमें विश्वास है कि वो अपनी क्षमताओं के द्वारा वह कार्य कर लेगा, तो ऐसे व्यक्ति अधिकांशतः सफलता को प्राप्त करते हैं और उन लोगों से भी अच्छी सफलता प्राप्त करते हैं जिनमें उनसे अधिक क्षमता होती है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि सेल्फ एफिकेसी या आत्म क्षमता पॉजिटिव साइको का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट तत्व है या एक बहुत ही इम्पोर्टेंट विषय है जिसे हमें यहाँ पे पढ़ रहे हैं। आत्मक्षमता सफलता के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, जैसे मैंने अभी आपको बताया, और ये देखा गया है कि टैलेंट से भी ज़्यादा यानी स्किल्डनेस से भी ज़्यादा यदि किसी में सेल्फ एफिकेसी की भावना है, यदि उसमें आत्मक्षमता है, यदि उसमें आत्म प्रभावकारिता है, तो वह कार्य को पूर्णता तक पहुंचाता है। हेनरी फोर्ड ने भी इसमें कहा है कि सफलता आ, हमें ये विश्वास करना बहुत ज़रूरी है कि हमें सफलता मिलेगी, तभी हम सही दिशा में जा सकते हैं। यदि आपको ये विश्वास ही नहीं कि आप कोई काम कर लेंगे, तो आप चाहे उस काम के लिए आप में टैलेंट हो, स्किल्ड हो, तब भी आप वो कार्य नहीं कर पाएंगे। तो आप में ये विश्वास होना बहुत ज़रूरी है कि आप कुछ कर लेंगे। महात्मा गांधी ने भी सेल्फ एफिकेसी को अपने शब्दों में बताया है कि आपका बिलीफ या आपका विश्वास ही आपके विचार बनते हैं, आपके विचार से आपके शब्द बनते हैं, शब्दों से आप व्यवहार बनता है अथवा आप क्रिया करते हैं, और उन्हीं व्यवहार क्रिया से आपकी आदत बनती है। वो आदत आगे चल के आपके मूल्य बन जाते हैं और उन मूल्यों से ही आपको आपका भाग्य, आपकी डेस्टिनी, आपका फेट प्राप्त होता है। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि आपका अपने बिलीफ, अपने आप पे विश्वास ही आगे जाकर आपके भाग्य को निर्धारित कर सकता है। अब आत्मक्षमता के स्रोतों की यदि बात करें तो बंडूरा ने इस पर काफ़ी काम किया। एल्बर्ट बंडूरा, ये वही बंडूरा है जिनकी आप लर्निंग थ्योरी पढ़ते हैं, मॉडलिंग की थ्योरी पढ़ते हैं आप बंडूरा की, जो आपने फर्स्ट ईयर में पढ़ी है, वही बंडूरा है। उन्होंने आत्मक्षमता के चार स्रोतों के बारे में बताया है, जिसमें सबसे पहला जो स्रोत है वो है अनुभव या एक्सपीरियंस। अनुभव या एक्सपीरियंस की यदि हम बात करें तो ये आप भी जानते हैं कि यदि व्यक्ति को अपने जीवन में सकारात्मक अनुभव प्राप्त हुए हैं, अर्थात यदि उसने कोई लक्ष्य बनाया है और उस लक्ष्य के लिए उसने प्रयास किया और यदि वह प्रयासों में सफल होता है और लक्ष्य प्राप्त करता है, तो इस तरीके के सकारात्मक अनुभव व्यक्ति को अपनी क्षमताओं पर विश्वास करना सिखा देते हैं। अर्थात इससे व्यक्ति में आत्मक्षमता की भावना बढ़ती है। परंतु यही जब व्यक्ति किसी लक्ष्य को निर्धारित करे और प्राप्त नहीं कर पाता तो उसकी आत्मक्षमता को ठेस पहुंचती है और वह अपने आप पर विश्वास नहीं कर पाता है। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि बच्चों में अनुभव, उनको ये सकारात्मकता का अनुभव होना आवश्यक है। उनमें लक्ष्य प्राप्ति को सफलतापूर्वक वे कर पाए, इसका अनुभव जीवन में मिलना आवश्यक है। और इसकी शुरुआत बहुत छोटेपन से या बचपन से ही हो जाती है। इसीलिए कहा जाता है कि जब बच्चा छोटा होता है तो वो छोटे छोटे कार्यों में प्रसन्नता छोटे छोटे कार्य, यदि वह एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना चाह रहा है और अगर वो क्रॉल करके या घुटनों के बल वहाँ तक पहुँच जाता है तो उसके लिए वो एक अचीवमेंट है और वही उसकी सेल्फ एफिकेसी को डेवलप करेगा। तो बचपन इस बारे में, बचपन के जो एक्सपीरियंस है वो बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं और पेरेंट्स को या उन बच्चे के आसपास के लोगों को इन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए कि बच्चे में सकारात्मक अनुभव की अधिकता रहे, अर्थात वो कोई भी कार्य करे तो उसमें उसको सफलता प्राप्ति हो, जिससे कि उसकी सेल्फ एफिकेसी बढ़े। और आप देखते हैं हम छोटे छोटे काम करते हैं, बच्चों के आगे पेरेंट्स हार जाते हैं, कोई छोटे छोटे कामों में वो बच्चे को दिखाते हैं कि तुम जीत गए, हम हार गए। तो ये सेल्फ एफिकेसी को इम्प्रूव करने के लिए बहुत आवश्यक है। इसी तरीके से जो दूसरा हमारा मेन सोर्स है जिसके द्वारा सेल्फ एफिकेसी बढ़ती है वो है मॉडलिंग। मॉडलिंग या एक तरीके से किसी का अनुसरण करना। हमने देखा है कि बच्चे शुरुआत से ही अपने आसपास के लोगों को, उन अपने आसपास माता पिता हों, चाहे वो गुरुजन हों, चाहे वो पड़ोसी हों, चाहे वो टीवी में देखा हुआ कोई कैरेक्टर हो, टीवी से इंस्पायर्ड या मूवीज़ से इंस्पायर्ड कोई कैरेक्टर हो, उनको देखकर उनको अपना रोल मॉडल बना लेते हैं और उन रोल मॉडल के अनुसार ही वैसा ही कार्य करने की कोशिश करते हैं। तो ऐसे में यदि बच्चे का रोल मॉडल ऐसा हो जो कि आगे अपने कार्यों से चलकर सफलता प्राप्त करता है, तो नेचुरल है कि बच्चे में भी वह चीज़ डेवलप होती है और उसमें सेल्फ एफिकेसी को बढ़ाती है। यदि बच्चे का रोल मॉडल आगे चल के फेलियर को प्राप्त करता है, वो अपने कोशिशों से अगर सफलता नहीं प्राप्त करता, तो उससे बच्चे की सेल्फ एफिकेसी पर भी इफ़ेक्ट पड़ता है। ये बंडूरा ने क्लियर बताया है और इसके ऊपर कई सारे परीक्षण हुए हैं जो ये दिखाते हैं कि रोल मॉडल जो अपनी क्षमताओं से लक्ष्य तक पहुँचते हैं वही बच्चे को अधिक प्रभावित करते हैं। तो इस तरीके से और आगे चल के बच्चा खुद अपने आप को एक रोल मॉडल बना लेता है उन्हीं के जैसा और अपनी आत्म क्षमता को बढ़ाने की कोशिश करता है। तीसरा जो इसमें स्रोत है वो है सामाजिक दृढ़ संकल्प या सोशल परसुएशन। सोशल परसुएशन की अगर हम बात करें तो सामाजिक दृढ़ संकल्प, हालाँकि इसका शब्द हिंदी इसकी सही है या नहीं मुझे नहीं पता, बट आप सोशल परसुएशन को इस तरीके से समझ सकते हैं कि सामाजिक रूप से आपको कितना परसुएट किया जाता है, कितना बढ़ावा मिलता है आपके लिए। अर्थात जब बच्चा कुछ चीज़, कोई काम करना चाहता है तो उसके लिए जो उसके आसपास के लोग हैं, उसके माता-पिता, गुरुजन, दोस्त, यदि वो उन्हें सपोर्ट करते हैं या कहते हैं कि हाँ वो ये काम कर सकते हैं, तो वह चीज़ बच्चे के लिए बहुत आसान हो जाती है, उससे उसकी सेल्फ एफिकेसी बहुत स्ट्रांग हो जाती है और वह वह कार्य आसानी से कर लेता है। इसका एग्ज़ाम्पल बहुत ही एक छोटी स्टोरी से आप समझ सकते हैं। एक बार गांव में दो बच्चे थे, एक करीब दस साल का और एक पाँच साल का। वो बच्चे खेलते खेलते गांव से थोड़ा दूर निकल गए और आगे जाके वो बच, बड़ा जो बच्चा था वो कुएं में गिर गया। अब वो छोटा बच्चे ने खूब चिल्लाया, इधर उधर देखा, लोगों से बोला कि मेरी हेल्प करो, लेकिन कोई वहाँ था नहीं तो कोई उसकी मदद नहीं कर पाया। अंत में वो छोटा बच्चा, जो शायद पाँच या सात साल का रहा होगा, लेकिन वो बड़े बच्चे से छोटा था और वज़न में भी छोटा था, दुबला पतला भी था, उसने देखा वहीं बाल, जो एक रस्सी पड़ी है जिससे बाल्टी है, बाल्टी बंधी है, उसने उसको डालकर अपनी पूरी ताकत के साथ उस बड़े बच्चे को कुएँ से खींचने लगा। और खींचते खींचते उसने उस बड़े बच्चे को, जो वज़न में उससे ज़्यादा था, हाइट में उससे ज़्यादा लंबा था, और उसको उसने बाहर निकाल लिया। जब वो दोनों वापस गांव आए तो उन्होंने अपनी स्टोरी सुनाई और स्टोरी सुनाई तो सभी गांव के लोग हंसने लग गए कि ये क्या बात हुई, इतना छोटा बच्चा ये बड़े को कैसे निकाल सकता है, संभव ही नहीं है। कोई उनकी बात पे विश्वास नहीं कर रहा था। तो ऐसे में सबने कहा कि ये बच्चे झूठ बोल रहे हैं, लेकिन वो दोनों नहीं माने। तो उन्होंने गांव के एक जो सबसे वृद्ध व्यक्ति, जो बहुत ही समझदार कहलाते थे, उनके पास वो गए और कहा कि इनसे पूछते हैं कि क्या ये बच्चे सच बोल रहे हैं। जब उनसे बात की तो उन्होंने कहा कि हाँ, ये बच्चे सच बोल रहे हैं, ऐसा हुआ ही होगा। तो लोगों ने पूछा आप ऐसा कैसे कह सकते हैं? तब उन्होंने कहा कि जो आप लोग अभी कह रहे हो कि ये नहीं हो सकता, उस वक्त जब ये बच्चा कुएँ में गिर गया था और छोटा बच्चा उसकी मदद कर रहा था, उस वक्त किसी ने भी उसकी क्षमताओं पे शक नहीं किया, तो उसकी आत्म क्षमता बढ़ी हुई थी और उसने उसी आत्म क्षमता के बल पे उसे बाहर निकाला है। अर्थात अब आप देख सकते हैं, यदि आपके आसपास के लोग आपको ना ना बोले तो आप वह कार्य कर सकते हैं जिसके बारे में आप सोच रहे हैं। लेकिन आधे से ज़्यादा टाइम क्या होता है कि हमारे आसपास के लोग ही हमारी मोटिवेशन को, हमारे जोश को कमज़ोर कर देते हैं कि हम कोई काम कर सकते हैं। वही कह देते हैं कि नहीं, ये तुमसे नहीं होगा।
और जब हम आसपास के लोगों से ये सुनते हैं तो एक तरीके से ये नेगेटिव सोशल परसुएशन रहता है, जो कि आपकी क्षमताओं को, आपके आत्मविश्वास को कमज़ोर कर देता है। तो बहुत अधिक आवश्यकता है, जैसे मैंने पहले भी बताया कि आत्म क्षमता या आत्म सेल्फ एफिकेसी जो है वो टैलेंट से भी बढ़कर है। स्किलनेस या टैलेंट से भी बढ़कर आपकी आत्म क्षमता है। चाहे आप में टैलेंट हो ना हो, लेकिन यदि आप में विश्वास है कि आप कर जाओगे तो बिल्कुल आप वह कार्य कर सकते हैं। तो आसपास ऐसे लोग हों जो आपको अपने लक्ष्य तक पहुँचने में मदद करें, आपको पॉजिटिव सेल्फ परसुएशन दें, अर्थात पॉजिटिव रूप से आपको, सामाजिक रूप से आपको सकारात्मकता की तरफ आपको बढ़ाएँ कि yes you can do it, तो आप वह कार्य कर लेते हैं और ये भी आपकी आत्मक्षमता को बढ़ाता है। चौथा जो इम्पोर्टेंट है सोर्स, वो है सांवेगिक और शारीरिक अवस्था, इमोशनल एंड फिजिकल स्टेट। आप ये क्लियर जानते हैं कि यदि आप सांवेगिक रूप से, इमोशनल रूप से स्ट्रांग हैं तो आप कोई भी कार्य कर लेंगे। यदि व्यक्ति सांवेगिक या शारीरिक रूप से ही कमज़ोर हो जाए, यदि वो विषाद, चिंता, तनाव जैसे नकारात्मक संवेगों से घिरा रहे तो उसमें आत्मक्षमता की कमी आ जाएगी। और यही यदि उसमें उत्सुकता, जागरूकता, उम्मीद, इस तरीके की पॉजिटिव अगर संवेग हों, खुशी, जॉयनेस, तो वह अपनी क्षमताओं को बढ़ा सकता है, सेल्फ एफिकेसी उसमें बढ़ी हुई होगी। इसीलिए कहा जाता है कि अपने आसपास उन लोगों के साथ आपको रहना चाहिए जो आप में सकारात्मक संवेगों को उत्तेजित करें, ना कि नकारात्मक संवेगों को। इस तरह ये चार जो स्रोत हैं वो सोर्सेज जो हैं वो बंडूरा ने बताए। इसके अलावा एक पांचवा स्रोत सेल्फ एफिकेसी के लिए वो मैडक्स ने बताया था, जेम्स मैडक्स ने, जो कि है इमेजिनल एक्सपीरियंस या काल्पनिक अनुभव। उन्होंने ये कहा कि आपकी आत्म क्षमता को बढ़ाने के लिए आपको कल्पना के द्वारा भी आप एक्सपीरियंस कर सकते हो। कई बार रियल लाइफ में आपको एक्सपीरियंस नहीं मिलता, तो आप अपनी कल्पनाओं में, यदि आपने कोई एग्ज़ाम का सोच रखा है कि मैं सिविल सर्विसेज क्लियर करूँगा या मैं कोई और बड़ा कोई नेता बन जाऊँगा या मैं बड़ा एक्टर बन जाऊँगा, तो आपको उनके लिए कल्पना करनी चाहिए। कल्पना में आप अपने आप को उस स्तर तक पहुँचा हुआ देखें, उस कल्पना में आप अपने आप को देखें कि आप एक बहुत बड़े एक्टर बन चुके हैं, एक बहुत बड़े साइंटिस्ट बन चुके हैं, सिविल सर्विसेज क्लियर कर चुके हैं, जो भी आपके सपने हैं, क्योंकि वो कल्पनाएँ आपको एक एक्सपीरियंस देगी जो अभी तक नहीं है, और उन एक्सपीरियंस के आधार पे आपकी आत्मक्षमता बढ़ेगी। ये जेम्स मैडक्स का कहना था और ये भी काफ़ी हद तक कार्य करता है।
तो इस तरीके से अब हम समझ चुके हैं कि सेल्फ एफिकेसी या आत्म क्षमताओं को किन स्रोतों के द्वारा बढ़ाया जा सकता है। इसके आगे अब हम आत्म क्षमता के विकासात्मक पूर्ववर्ती कारकों के बारे में नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे। Thank you.